हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? I hope आप बढ़िया ही होंगे। तो यहाँ पे आज इस वीडियो के अंदर जो है हम सीखेंगे कि किस तरीके से जो है Third Dimension Pentago Game जो है उसको खेला जाता है। तो इसके पहले जो है हमने इसका अनबॉक्सिंग का वीडियो बनाया था, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी। और नॉर्मल जो पेंटागो आता है जिसके अंदर दो कलर के ही मार्बल्स होते हैं, उसका भी हमने अनबॉक्सिंग और how to play का वीडियो जो है बनाया है, तो उसकी लिंक्स भी डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी। ओके, और इसको जो है अगर आपको खरीदना है तो इसकी बेस्ट बाय लिंक भी डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी। तो अब ज़्यादा देर ना लगाते हैं इसको देख लेते हैं कैसे खेलते हैं। ठीक है, सबसे पहले मैं इसको खोल के सेट कर देता हूँ हमारा जो बोर्ड है उसको। काफ़ी एक्साइटिंग गेम है। ओके, और अब यहाँ पे जो है इसके अंदर दो चीज़ें हैं, एक तो ये कार्ड्स है, ठीक है, एक साइड जो है यहाँ पे पेंटागो लिखा है और दूसरी साइड जो है एक पैटर्न दिया है। तो इसके अंदर जो है दो कलर वाले पैटर्न, सिंगल कलर वाला पैटर्न, ठीक है, फिर यहाँ पे दो कलर, सिंगल कलर, तीन कलर वाला पैटर्न है। इस तरीके से जो है आपको अलग-अलग पैटर्न्स देखने को मिलेंगे कार्ड के अंदर। तो यहाँ पे जब गेम शुरू करें तो एक तो सब ये मार्बल्स को यहाँ से हटा देना है, ठीक है, बोर्ड ऊपर से सभी मार्बल को हटा देना है। तो इसको मैं साइड में लगा देता हूँ। तो ये जो गेम है मतलब दो प्लेयर, तीन प्लेयर, चार प्लेयर तक जो है खेल सकते हैं। ओके, इसको पहले हम क्लियर कर देते हैं ये वाले बोर्ड को। काफ़ी इंटरेस्टिंग मार्बल्स जो है यहाँ पे इसके कलर्स है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका जो ये बोर्ड है ये वाला, ये इस तरीके से कम्प्लीटली जो है 360 डिग्री रोटेट करता है। चारों के चारों जो स्क्वायर है इस तरीके से रोटेट करते हैं। यही इसका एक खास खासियत है, मतलब ये वाला जो है मार्बल गेम नॉर्मली जो है इस तरीके का बोर्ड गेम आपको देखने को नहीं मिलेगा, बट ये जो है स्पेशली डिज़ाइन किया हुआ है। इसका अब क्या हिस्ट्री है मुझे एग्जैक्ट पता नहीं है, बट अभी जो है हम इसको कैसे खेलना है उसको देखते हैं, ठीक है। ऑलराइट दोस्तों, तो यहाँ पे इसका मेन जो है ऑब्जेक्टिव है, इसका नाम पेंटागो है। तो गेम के अंदर जो है आपको यहाँ पे जो भी कार्ड के अंदर कोई भी टाइप का यहाँ पे सीरीज़ दिया है, सभी के अंदर पांच मार्बल्स का सीरीज़ बनाना होता है। पांच जो ये मार्बल आपको दिख रहा है इसका सीरीज़ बनाना है। ओके, जैसे हम टिक टैक टो में होता है ना कि तीन जो है या तो ज़ीरो या तो चौकड़ी होती है, उसका तीन का सीरीज़ बनाना होता है। कनेक्ट फोर जो गेम है उसके अंदर चार का सीरीज़ बनाना होता है। इसी तरीके से इसमें पाँच का सीरीज़ बनाना है, बट वो कौन सा सीरीज़ बनाना है, कौन से कलर के मार्बल का, वो डिसाइड हम ये वाले कार्ड्स से करेंगे, ठीक है ना। ओके, अब ये गेम जो है दो प्लेयर, तीन प्लेयर और चार प्लेयर के अंदर खेला जा सकता है। तो अगर दो प्लेयर खेल रहे हैं तो ये जो आप डेक है उसमें से अच्छे से इसको यहाँ पे इसको इस तरीके से करके अब कोई भी जो है दो प्लेयर में से कोई भी एक पत्ता उठाएगा और यहाँ पे इस तरीके से रखेगा, ठीक है। और अगर ये तीन प्लेयर खेल रहे हैं तो आप जो है इस तरीके के दो पैटर्न कार्ड जो है उठा के रख सकते हैं। और अगर चार प्लेयर कर, मतलब खेल रहे हैं तो यहाँ पे तीन इस तरीके से पैटर्न कार्ड्स जो है उसको उठा के इस तरीके से रख सकते हैं।
तो यहाँ पे जो है जब ये आप उठा लेते हैं तो इसको हमको जो है सभी देख सके उस तरीके से यहाँ पे रख देना है साइड में, और मार्बल्स भी जो है सभी प्लेयर्स को एक्सेसिबल हो उस तरीके से रखना है। ऑलराइट, और अभी जो है एक यहाँ पे ट्विस्ट है कि कुछ कुछ के अंदर जो है दो ही टाइप के मार्बल्स आपको देखने को मिलेंगे कुछ यहाँ पे कार्ड्स के अंदर। तो यहाँ पे अगर जैसे कि मतलब दो प्लेयर सिंगल प्लेयर सॉरी दो प्लेयर खेल रहे हैं और ये एक कार्ड आता है, या तीन प्लेयर खेल रहे हैं और इस तरीके के दो कार्ड आते हैं। और इनकेस अभी एक और मैं दिखा देता हूँ आपको, अगर चार प्लेयर मतलब खेल रहे हैं और इस तरीके का मार्बल जो है मतलब इस तरीके का कार्ड जो है आता है, तो अब यहाँ पे क्या है कि दो ही कलर के मार्बल का यूज़ करके आपको ये पैटर्न कंप्लीट करना है। तो आप चाहें तो जो है ये ब्लू वाले मार्बल्स को जो है गेम से हटा सकते हैं अगर आपको इस तरीके के कार्ड जो है उसकी सीरीज़ बनानी है। फिर आपको यहाँ पे ये दो कलर से ही खेलना है। ऑलराइट, अभी दोस्तों जो है आपको क्या करना है कि जैसे कि दो प्लेयर है या तो तीन प्लेयर है या तो चार प्लेयर है, आप चारों में से जो है आपको डिसाइड करना है कि कौन सा प्लेयर सबसे पहले खेलेगा। तो ओके, अब वो डिसाइड करने के बाद जो है ये गेम को आप क्लॉकवाइज जो है खेल सकते हैं। उसके बाद जो है हर एक प्लेयर क्या करेगा कि एक एक मार्बल जो है इसके अंदर रखेगा। फिर इसको जो है आप क्लॉकवाइज या तो एंटी क्लॉकवाइज 90 डिग्री तक जो है इसको घुमा सकते हैं, ठीक है ना, 90 डिग्री। तो यही इसकी गेम की खासियत है कि आप अपना जो है जुगाड़ करेंगे कि भाई आपका पाँच का सीक्वेंस बन जाए, और मे बी जो है दूसरा वाला प्लेयर होगा आपका जुगाड़ जो कि आपने सेटिंग किया होगा मतलब सीक्वेंस बनाने के लिए उसको ख़राब कर देगा। तो यही गेम का पूरे का पूरा जो है सेटिंग है। और उसके बाद जो है यहाँ पे क्या करना है कि जब तक आप मतलब आपको जो है सभी मार्बल्स को इसके ऊपर सेट करना है, ठीक है, पाँच का सीक्वेंस बनाने के लिए, और जब तक आप जो आपके सभी मार्बल्स इसके ऊपर नहीं आए हैं तब तक आप किसी और का मार्बल जो है ना उसको हिला नहीं सकते हैं। तो आप फिर सीक्वेंस कैसे बनाएंगे, तो आपको वही करना है कि आपका मार्बल कहीं पे रखना है और इसको जो है 90 डिग्री क्लॉकवाइज या तो एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है और ट्राई करना है। जब तक ये सभी मार्बल्स यहाँ पे नहीं आ जाते तब तक आपको जो है अपना सेटिंग करते रहना है। जैसे कि यहाँ पे सभी मार्बल्स हम रख देते हैं, ठीक है, मैं ऐसा ही आपको रैंडमली दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे अब जो है सभी मार्बल्स बोर्ड पे आ गए हैं, एक रह गया है। ओके, तो अब जो है आप क्या कर सकते हैं, अब तक जो है जब तक सभी मार्बल सभी बोर्ड पे नहीं आए थे तब तक आप किसी और का मार्बल जो है उसको हिला नहीं सकते हैं। आपको इसमें से एक मार्बल उठा के डिस्क को खाली रोटेट करना होता है और ट्राई करनी है कि ये पाँच का सीक्वेंस बन जाए। बट जब सभी मार्बल्स बोर्ड पे आ गए हैं, अब आप अब आप कैसे खेलेंगे, तो आप अब आप आपके पास ये जो खाली खाने पड़े हैं उसको आप जो है यहाँ पे इस तरीके से मार्बल जो है चला चला के और डिस्क को जो है 90 डिग्री क्लॉकवाइज या तो एंटी क्लॉकवाइज घुमा के जो है आप अपना सीक्वेंस बनाने की कोशिश कर सकते हैं। अब उसके बाद क्या एक नियम है कि अगर आपका कोई प्लेयर जैसे कि यहाँ पे चला है तो आप वो वाला जो है आपके पहले जिस प्लेयर ने जो मार्बल चलाया है उसको आप मतलब हिला नहीं सकते। आपको उसके अलावा जो भी मार्बल्स है उसको आप टच कर सकते हैं, बट आपके पहले के प्लेयर ने जो मार्बल खेला है जहाँ पे रखा है उसको आप टच नहीं कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अब जो है अगर आप अपना मार्बल चला के और किसी भी तरीके से जो है डिस्क को चला के, मतलब 90 डिग्री क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज चला के अगर आपका ये सीक्वेंस, जैसे कि एक एग्जांपल है कि ये कंप्लीट हो जाता है और ये गेम टू प्लेयर का है, दो प्लेयर इसको खेल रहे हैं, तो आपको आपका जो ओपोनेंट है उसका मतलब वो जो है मतलब हार जाता है। अगर थ्री प्लेयर या तो फोर प्लेयर गेम है तो उसके अंदर क्या होता है कि दो कार्ड और फोर में जो है तीन कार्ड, फोर प्लेयर में तीन कार्ड आपको यहाँ पे अचीव करने होते हैं। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि अगर आप जो है कोई एक सीक्वेंस बना लेते हैं और आपका पहले वाला जो प्लेयर था जिसने आपको जो है अलाउ किया सीक्वेंस कंप्लीट करने के लिए, मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली जो भी आप समझे, तो वो प्लेयर जो है गेम से निकल जाएगा और जो सीक्वेंस कंप्लीट हो जाता है जो वाला कार्ड वो भी जो है गेम से आपको साइड में रख देना है, ठीक है। और बाकी जो प्लेयर बचे हैं, जैसे कि तीन प्लेयर है तो दो प्लेयर बचे हैं, चार प्लेयर है तो तीन प्लेयर बचे हैं, तो वो ये दो सीक्वेंस को अचीव करने की फिर से कोशिश करेंगे, ठीक है ना। उस तरीके से गेम को आगे बढ़ाया जा सकता है। तो दोस्तों इस तरीके से जो है गेम के एंड में जो प्लेयर मतलब बचता है, जिसके पास सबसे ज़्यादा ये कार्ड्स बन जाते हैं, ठीक है, तो वो वाला प्लेयर जो है, मतलब जैसे कि तीन प्लेयर है तो अगर कोई एक प्लेयर जो है तीन में से ये वाला दोनों कार्ड को अचीव कर लेता है, या तो चार प्लेयर है तो तीन कार्ड या तो दो कार्ड को अचीव कर लेता है, या तो लास्ट में जो बचता है बेसिकली वो वाला जो है ये गेम के अंदर विनर कहलाता है। ओके ओके दोस्तों, तो इसके अंदर जो है और भी आप वेरिएंट कर सकते हैं, जैसे कि दो प्लेयर है या तो तीन प्लेयर है या तो चार प्लेयर है, कुछ भी है। तो सभी के सभी जैसे दो प्लेयर है तो दो प्लेयर क्या करेंगे कि इसके अंदर से एक एक कार्ड दोनों उठाएंगे, ठीक है। जैसे कि ये दो प्लेयर ने उठा लिए, अगर तीन प्लेयर है तो तीन प्लेयर ने तीन कार्ड उठा लिए, मतलब हर एक जो है अपनी मतलब खुद ही जो इसके ऊपर से कार्ड उठाएगा। चार प्लेयर तो चारों कार्ड, मतलब चारों प्लेयर एक एक कार्ड उठाएंगे और चारों प्लेयर है तो चारों को क्या करना है, अब अपना जो कार्ड है उसके अंदर जो सीक्वेंस है उसको कंप्लीट करने की कोशिश करनी है और इस सीक्वेंस को मतलब जो भी सबसे पहले कंप्लीट कर लेता है अपने कार्ड के अनुसार, अपने कार्ड के सीक्वेंस के अनुसार, वो वाला ये गेम का एक मतलब विनर कहलाएगा। तो ये भी ये गेम का एक वेरिएंट है, आप अपने हिसाब से कुछ इसमें नए रूल्स बना के या तो कुछ नया करके खेल भी सकते हैं। तो इसमें कोई ऐसा रोक टोक नहीं है कि ऐसे ही खेलना है, थोड़ा बहुत आप चेंजेस कर सकते हैं। वैसे इसका कोई मुझे नहीं लगता है कि नेशनल इंटरनेशनल कोई कंपटीशन होता है, ये नॉर्मल सा एक बोर्ड गेम है, चेस के जैसा नहीं है कि कोई इसके इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स होते हो। बट खेलने में मुझे तो ये बहुत इंटरेस्टिंग लगा है, इसको आप ज़रूर से ट्राई करें और अपने अनुभव जो है कमेंट सेक्शन के अंदर शेयर करें। उसके अलावा आपकी फेवरेट मार्बल गेम्स कौन सी है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, और आपके फेवरेट बोर्ड गेम्स कौन से हैं वो भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ऑलराइट, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Enjoy your life, have a nice day, thank you. अगर आपको कोई क्वेरी है इसके रूल्स के, मतलब रूल्स के अंदर, तो यहाँ पे ये वाला जो है रूल बुक है उसका मैं फ़ोटो खींच के वीडियो के एंड में और स्टार्टिंग में डाल दूंगा। और साथ ही साथ जो है आपकी और भी कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, मैं उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करूंगा। So thank you, good bye, have a nice day.